Students, Welcome to our Social Science Online Class आजां, Class 10, Social Science, Democratic Politics के चाक्टर Political Parties, राधन देखतल के बारे में जानेगे आज के इस देख्चर में हम जानेगे पार्टी सिट्छा दलिये प्रणाली के बारे में National Political Parties of India हारती, प्रहुप, Political Parties के बारे में जानेगे Challenges to Political Parties Political Parties के समख्ष आनेवाले चुनोतियों के बारे में जानेगे और Suggestions to Reform Political Parties Political Parties में क्या सुधार किये जाती है उसके कुछ सुछाब इस बारे में हम आज जानेगे Student, इसके पहले में लेक्चर में आप Political Parties का मिले Political Parties अर्ट कारे और वाइड़ुपिनी Political Parties जान चुके है उनके बारे में पढ़ चुके है आज का ये लेक्चर Political Parties या के Party System दलिये प्रणादी के बारे में है दलिये प्रणादी एक दलिये प्रणादी क्या है वी दलिये प्रणादी वन पार्टी सिस्टम कई देशों में एक ही डलिये प्रणादी को सरकार बनाने और चलाने की आजाती है जैसे चाइना, कोरिया, क्यूबा एक ही Political Party होती है वन पार्टी सिस्टम में कोई प्रणादा नहीं हो जैसा की नाम से इसकर्ष्ट है कि एक ही Political Party को सरकार बनाने और चलाने की आजादी होती है तो वही एक मात्र Political Party अपना उमीद्वार खरा करती है चुनाव लगने के लिए और कोई प्रणादा नहीं हो द्वी रही है गणादी टू पार्टी सिस्टम क्या होता है कुछ देशों में सब्ता दो मुखे राजितिक गलों के पीच अदल मदल होती रहती है Political Parties जो दो मुखे Political Parties होती हैं उनहीं में से किसी एक को या फिर दूसरे को Political सकता राजितिक सकता हासिर होती है ऐसा अमेरिका और विटेर में होता है इस द्वीदलिय प्रणाली में विजेता को Maximum Voters को अपनी फेवर में करना होता है जो जाड़ा तर जो वोटर होते हैं उनको अपने पक्ष में करना होता है चुनाव जीतने में लिए इस तरह द्वीदलिय प्रणाली में तू-party सिस्टम में छोटे पार्टी खड़ी तो होती है प्रतिस पर्दा में हिस्ता तो लेती है लेकिन चुनाव से पहले ही बाहर हो जाती है चुटी-चुटी पार्टी जो है लेकिन चुनाव से बाहर निकल जाती है तो टू-party सिस्टम वी दलिय प्रणाली अमेरिका और बिटेगी में होता है मैटी-पार्टी सिस्टम बहुर अंदलिय प्रणाली जब बहुत अनेट तरह राजितिक सक्ता हासे करने में सक्षम होती है उसे कहते है मलटी पार्टी सिस्टम ॐ अनेट दलों को इस जब अबसर होता है ठीचा को असरो होता है पॉसिबिटेज्स होती है सकता हासे करने की तीन टीन तीन से अधिक पार्यटिकल पार्टी्स जब अलग या मिलकर राजनितित सक्ता हासिर करने की कालिबर रखती है या निकी शम्ता राजनित सक्ता अपने हाथ में लेने की शम्ता होती है उमें तो वो कहला भी है बहुत है उटनादी तीन या उससे अधिक दलों के पास अलबित या मिलकर राजने देख सकता हाथ में लेने की शम्ता होती है वही बहुदलिय प्रणाली कहराती है इस बहुदलिय प्रणाली में किसी भी दल को बहुदलिय संसे प्रणाली में विठाई सीठों पर वहुमा अगर नहीं मिलता है तो कई राधी तेकल मिलकर गट बंदन की सरकार बनाते हैं बहुत दल्य प्रणाली में कई राधी तेकल अगर किसी एक राधी के तल को बहुत नहीं मिलता विधाय सीचोपर तो कई राधी तेकल मिलकर गट बंदन की सरकार बनाते हैं तो हमने जाना पार्टी सिस्टम दल्य अप्रणाली के बारे में एक दल्य अप्रणाली, दो दल्य अप्रणाली, बहुत दल्य अप्रणाली, वान पार्टी सिस्टम, जो पार्टी सिस्टम, मल्टी पार्टी सिस्टम, तो यह था पार्टी सिस्टम, दल्य अप्रणाली के बा जिन क्या भारत की सबसे ठाव और मुख्य पॉलिटिकल पार्टी राज़तिकल है इंडियन नैश्वरल कॉंड़िस्भारतीि राज्टे राज्ट्रे कॉंगरेस कर गठाँ 1885 ने बारतीराश्टे रस्वान बाद्टे रस्टे कांगरेंज का गठन 1885 में हुआ और बात्य रस्टे कंगरेंज का चिनाव जिन है तो भार्टे रस्टे कंगरेंज जोड भारत का सबसे पुराना रायन देखतार है का गठन 1850 में किया गया और उसका चुनावचिन है आग बिजेभी भारती जन्ता पार्टी भाते जन्ता पार्टी बिजेभी का गठन 18-1980 में किया गया उनी सो असी में किया गया वार्थ जिद्धापार्टी का चुनाब चिन है लोटस कमर तो BJP भार्थ जन्दापार्टी जो की बहुत जन्दापार्टी है इस समय आमारे सरकार भी BJP की सरकार ही बनी है तो कुरी नियुक नटी ने शत्ताहसे घीई है तो 901 में बीज्टी का गचन किया गया गया उस्कर चुनाफजीन है विचू जेपी के लिखें CPI M भार्थी फामिलेस पार्टी 1964 में गठित की गई और इसका चुनाब चिन है हैवर, सिकल एंड स्टाफ CPI भार्थी फामिलेस पार्टी 1925 में गठित की गई जिसका चुनाब चिन है Year of Corn and Sickle NSP राश्टवादी फामिलेस पार्टी 1999 दिए गया और उसका चुनाब चिन है Daybird Rock NSP राश्टवादी फामिलेस पार्टी का चुनाब चिन है Daybird Rock तो हम भार्थ की फामिलेस पार्टी के नाम उनको प्रपकर चित किया गया और उनके चुनाब चित के बारे दे जाना Indian National Congress जिसकर चुनाब चिन हाथ है 1885 में established की गई BJP जिसकर चुनाब चिन Lotus है इन 1980 में established की है BSP जिसकर चुनाब चिन NS&N 1984 में की गई CPI भार्थ कामिलेस पार्टी M का गचन 1964 में किया गया और चुनाब चिन है Hammer, Sickle & Stuck CPI भार्थ कामिलेस पार्टी जिसकर गचन 1925 में किया गया चुनाब चिन है Year of Commonwealth सिकर M CPI राष्ट्री राष्ट्रह ने मोंगरेस पार्टी जिसकर गचन 1999 में किया गया और चुनाब चिन है तो आप में जाना भार्थ के प्रमू Political Parties के नाम उनकर गचन और सेलिष लग दिया अगा, अन्वुष के फर्ड़ किया अब हम चलते है राष्टिक दलों के समाख बहुत से चैलेश्चे आते हैं राष्टिक दलों को सत्ताा है तरुइ बहुत से Callश्चे क्वेश्चे क्याहकर oni तो राजयतिक दलों के समाख शुल राजयतिक दलों के समाख चुलों की चुलों गया है सबसे पहला लाजयतिक दलों के आपस में ट्रांस्परेंसी विल्कुल भी नहीं होती जिस से किसी भी नई की आपस में ऐा ग मत्राइटी नहीं दो तो प्रास्परेंसी का मतलब है कि आगटी यानि कि आर पार दिखाएंगे ना तो पॉलिटिकल पार्टी पेस्ट में आपशेंट विल्कुल भी नहीं होती डिमस्क्रेशन वांशवाथ की चुनोती पॉलिटिकल पार्टी के आपे एक बहुत बढ़ी चुनोती है है तो वो अप्षी पावर का इस्तिमाय करके वो छाती है कि निके रिष्टेदार या उनका आविर वंज ही उनकी पार्टी को चलाए और सकता हसित देते जिससे नहीं पार्टी ओं और नहीं राजनितिककलों को अफसर ही प्राप्ट नहीं होता सकता में आने ता तो नहीं नहीं पार्टिक reduz को आगे अपनी सब्सक्तकि में जमें रहने का अफसर भी नहीं मेंता जिएधा समय तक हो यह प्रिक बिधा राज्य पार्दिया विण एक आप में अगी आपका नहीं कता है। डाजनेत्स पार्टी में ऐसा को स्ट्रेंड ही बन गया है कि सकता में जिनके फंदा बहुत बहुत भटी ए या सफ्रावर्थ होती हैं वह सफ्रावर्थ हासिल कर लेके हैं पर नजलों को सक्ता में in ball दdeने तरह तो इससे क्या उता है जिनके सब्सक्रेश तो इसंद काुए उसमर मैं यह pounds की किलें करते हैं हो इसमें तो मुझेंस 가ल दाँ कि यह जाता है आदके जाकार सेंटीर मैं नutनेदंकेक लाइफंची activities पॉलिटिकल पार्टी मतलब उमीद्वार के पास बहुत सारे ओप्शन्स ही नहीं होगे कि वह क्या चुने कौन सी पार्टी चुने कौन से दल में जाए किस दल में उदे देशियों की पूर्ती होगी तो लाग ऑफ में पूर्च्वाइब लाग अंत्रिक कि जो विचार होती है यह डिशीजार होती है तो अन्य प्पार्टी काल करता शेलगी तो अपनी बात रखने-विचारर्थ laisser-बात नहीं होता तो लाग ओफ इंटर्ड डावर्टी तो राधिविक गलों के समग यह ले पे चालेंज़े सामें हैं लाग ओफ ट्रांस्परेंसी पार्ट शितागावा डायनेसिक सेस्टेशन महश्वार की चुनोती प्रब्लम अप्रम अप्राधिक तर्पों की उसपेड लाग बिलिवकों सब्सक्राइब करने के लिए अमोमन बहुत से चुनोतियों का सामना करना पड़ता है सब्सक्राइब सकता थे जींचे अंतले का इतलों का सारी लेच्ञह के ऊजब हbor और देश उजवल परविश्य को देखकर बनाया जाने चाहिए ना कि उनका स्वार्थ उसमें नहीं होना चाहिए लेकिंगे अमुमान पॉलिटिक्स राइलितिक्स में बिल्कुल यह उल्टा होता है अपना स्वार्थ नहीं होता है जो लीजर्स होते हैं या पॉलिटिकल पार्टी को अपना स्वार्थ ना कि देश की घलाई गया देश का उजवल परिशे तो इन राहनते गर्णों में कुछ सुधा रहे हैं के आम इंप्या क्या करना चाहिए सबसे पहला कि कुछ फियर बदल करने चाहिए उसमें निश्यव किया जागा चाहिए कि उमीद्वार्थ जो किसी किनिम्म क्वालिफिकेशन होनी चाहिए उसका कुछ ऐसा अपराधिक बैक्राउंड नहीं होना चाहिए और सरकार चुनाप्रिक्रिया पर होने वाले खर्चे पर खुद ही सरकार का कर्णोर नियत्रा होना चाहिए जैसा कि आंकोर पर देखा जाना है मनी पावर्ष वाले पॉलिटिकल पार्टिस जो है अपनी मनी का दूर व्योग करके अनतिक कारें वारा भी सक्ता आशिए करने के प्रयाद्द करते रहते हैं क्योंकि उनका मूल उदेश्य सक्ता हासल करना है सरकार बनाना है और उसमें सब्सक्राइब करें लिए हैं फुर्मों समय समय सब्सक्राइब करने कोई है सबस्क्राइब करें इसके साथ सर्कार को करना चाहिए कि जो स्वाट से नहीं को नेता होते हैं संब्सक्राइब देशे जिनका सब्सक्राइब ही स्वार्थ की हिस्ते लिए होता है तो यह वी रादीक्छ बार बार दलों को ना बदले इसके लिए हमारे समधान में कुछ चेंज के जाने चाहिए एक जो सबसे बड़ी चुनोती आते हो वायश्वाब की तो इस पर भी कुछ बदल होना चाहिए कि जो मुखे लेता है जो राईतिक दल सत्ता हासिल कर रही है तो इस और भी कुछ वियां बनाए जाने चाहिए कि सिर्थ उनी के वायश्या उनी के जान पैचान वालों को भी सत सता हासिलों इस और भी कुछ लियां या कुछ फेल बदल किया जाने चाहिए ताकि राजय के समक्ष आने वाली यह सारी चुनोती लोग से वह पार उत्रें और अपना जो देश के प्रती पार्टिस सत्ता हासिल करने के लिए सरकार बनाने के लिए बहुत से अलैक्तिक कार् इंह सब्सक्रावत सकता प्राप्ट करने के लिए ऑलितिक नो होर उन दल में जो कमियास या जो उनकी नीतिया जो vergस करने के लिए वो नागों करके देश के भलाई नागριकों के बनाई चाहिए ताकि देश का भॉष्षे भी सुरक्षी को और देश का नागरिकों भी तरफ गो Healthinking करें तो लियतिक दरों की सुन्हार के लिए हमें देश को कुछ कदम उठाने चाहिए कि पॉलिटिकल पार्टी में जो डल, जो पॉलिटिकल पार्टी सक्टा हासिल कर लेती है, बहाँआए पॉशिश करती है उसी के परेशित या उसी के वरशित की सत्ता बुर्ण है जिससे न fen полез पार्टी या नहीं उमिक्वारों को सत्ता हासिल करने का अफसर ही राक्त नहीं होता और अगर सत्ता हासिल हो जाती है या चुनाब जीच जाते हैं तो सत्ता में तिके रहना उनके लिए मुश्मिल हो जाता है तो देश की सरकार को चाहिए कि इस और कुछ नियम बनाएगा इसके साथ साथ रानितिक दल प्लिटिकल पार्टीज की वे ट्रांस्पेरंसी होनी चाहिए उनकी नीतियों में उनके कारेक्रहों में ताकि जो आम नावरिक है उनका अविश्वास प्लिटिकल पार्टीज पर बना रहे और उमीदवार के पास बहुत से आप्शन होने कि उनमें राजनेतिक घुलो को जो पॉलिटिकल मेंपर से उनको फेर बदर महां-भार पास्टी जो स्वार्च नहीं तोकर पार्टी बदलते रहते हैं यह कुछ नियां मनाना चाहिए हमारे संधान में ताकि नेता अपने स्वार्च से नहीं तोकर बार-बार पॉलिटिकल प प्रिफर तर प्रिबन्तर चाहिए कि सरकार्म बोच ना प्रक्रियां किया जाने वाले खर्च मे अपना नियांतर रखना चैनिे क्योंकि जो पास हमें पावए का इस रिया सक्ता हासल तो इससे वह अपने इसके विश्य के लिए नहीं सोचतें उसके पीछे उनका अपना स्वाट होता है तो सरकार को इस चुनाव पर होने वाले खर्चे पर भी नियंद्रा करना चाहिए तो आज हमने चाहना पहति इसस्टाम के लियर पर्णाली ये और एक दख़्णी प्रणा लिए लो पांटी सिस्टम टू कार्णा चाहिए इसके साथ हमने पॉलिटिकल पार्टिस में के समक्ष आने वाले चुनों की चैलेंजिस के बारे में जाना और राजितिक्तरों में सुधार के लिए समक्ष कुछ सुछावों के बारे में जाना तो स्टुडेंट्स हमने फॉलिटिकल पार्टिस मेनिंग फॉलिटिकल पार्टिस फंक्षिंस फॉलिटिकल पार्टिस के बारे में जाना और आज हमने चैलेंजिस सजेशन्स और बटिस सस्टम के बारे में जाना इसके साथ ही अमारे ले चेप्टर ही खतम होता है, स्वास्थ होता है, तो मिलते हैं नेक्स चेप्टर में, नेक्स वीडियों के साथ, तो stay safe, stay home, okay?